आज नाश्ते की रेसिपी आपके साथ शेयर कर रही हूँ, जो है बेसन और सूजी का बहुत ही टेस्टी चीला। हेल्दी होने के साथ साथ ये जल्द से जल्द मिनटों में बनकर रेडी भी हो जाता है। तो इस बेसन और सूजी के चीले को हम बनाएंगे आधे कप बेसन के साथ। इसके साथ ही ले लेते हैं आधा कप सूजी। सूजी मोटी या बारीक आप ले सकते हैं। साथ ही इसके आधा कप पानी भी डाल लेंगे। अच्छी तरह से बेसन और सूजी को मिक्स करते हैं और ढक कर इसे 10 मिनट के लिए रख देते हैं। अब एक पैन में एक बड़ा चम्मच तेल डालकर इसमें डालते हैं आधा चम्मच ज़ीरा, आधा चम्मच डाल लेते हैं सरसों के दाने। दोनों चीज़ों को चलाते हुए फ्राई कर लेते हैं। अब एक चम्मच बारीक चॉप की हुई लाल मिर्च, इसकी जगह आप हरी मिर्च भी डाल सकते हैं। एक चम्मच डालेंगे चॉप किया हुआ लहसुन, एक चम्मच डाल लेते हैं बारीक चॉप किया हुआ करी पत्ता। ये मसालों को राई और ज़ीरे के साथ मिक्स कर लेते हैं। आलू भी इस चीले में डालेंगे। मैंने एक मीडियम साइज़ का आलू लिया हुआ है, इसे हम ग्रेट कर लेंगे। इसमें पानी डालकर इसे इसी तरह से छोड़ देते हैं पाँच मिनट के लिए। अब कद्दूकस किया हुआ जो आलू है, इसका हम सारा पानी निचोड़ कर इस मसाले में डाल लेंगे। साथ ही इसके एक मीडियम साइज़ का टमाटर बारीक चॉप किया हुआ डालते हैं। आधा कप डालेंगे बारीक चॉप की हुई शिमला मिर्च, आधा कप ग्रेट किया हुआ गाजर भी डाल देते हैं। आप जो चाहें वो सब्ज़ी इस चीले में डाल सकते हैं ग्रेट करके। अब मीडियम फ्लेम पर सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करते हुए पकाना है बस एक मिनट के लिए। फ्लेम को बंद कर देते हैं। बेसन और सूजी की तरफ आते हैं। ढक्कन हटाने के बाद एक बार इसे मिक्स कर लेंगे। अब जो सब्ज़ी हमने पकाई हुई है ये सारी इसमें डाल देते हैं। साथ ही इसके डालेंगे एक चौथाई चम्मच काली मिर्चों का पाउडर, आधा चम्मच है गरम मसाले का पाउडर, आधा चम्मच है अजवाइन। नमक अपने टेस्ट के हिसाब से इसमें ऐड कर लेते हैं। थोड़े से बारीक चॉप किए हुए धनिया के पत्ते डालकर थोड़ा पानी हमें इसमें डालना है। इस बैटर को हम थोड़ा गाढ़ा रखेंगे इस तरह से। अब थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर इस चीले के बैटर को हमें मिक्स कर लेना है। बैटर को ज़्यादा पतला नहीं करना है, बस इस तरह का ये गाढ़ा होना चाहिए। अब चीला बनाने के लिए एक चम्मच तेल डाल लेते हैं पैन के ऊपर। एक बड़ा चम्मच चीले का बैटर लेते हैं और इसे अच्छी तरह से पैन के ऊपर फैला लेंगे। चीले को तीन से चार मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर पकने देंगे। ऊपर की तरफ इसका कलर चेंज हो जाए, इसके बाद हम चीले को पलट लेंगे। अलट पलट करते हुए चीले पर अच्छा सा गोल्डन कलर आने तक हम चीले को पका लेते हैं। इस तरह हम बेसन और सूजी का चीला सारी सब्जियों को मिक्स करके बना सकते हैं। ये चीला बहुत ही टेस्टी बनता है। आप इसे चटनी या सॉस के साथ नाश्ते में या फिर स्नैक्स में सर्व कर सकते हैं।